क्लास सेकिंड का चाप्टर नुम्बर थ्री माच्स का पढ़ रहे हैं करते हैं हम बोरी डॉट करेंगे थे स्टार्ट करते है संदेश संदेशे हadore डॉंकी बनी बनी बी है संदेश, संदेश has a donkey, संदेश की पास क्या है, एक donkey है, right, it carries sack full of the salt on its back और वो donkey की back पर क्या लेके जाता है, साक्स लेके जाता है, उस साक्स में क्या होता है, salt होता है, full of salt on the way to the market, they have to cross the river, अब market जाने का जो वे होता है, जो रिस्ता होता है, उसके बीच में आती है, एक river और उन्हें क्या करना परता है, उस river को cross करना होता है, one day while crossing the river, एक दिन वो cross कर रहे थे river the donkey slipped and fell into the river, और donkey क्या करते है, donkey slip हो जाता है, और वो कहाँ चला जाता है, river में गिर जाता है ज्यादा बड़ी नहीं होती, थोड़ी सी होती है, when it got up, और जो वो खड़ा होता है, the sack felt very light और लेकिन जो उसके sack होती है, जो पाने से गिर के river से गिर के खड़ा होता है, तो जो उसका sack होता है, जो बोरी होती है, वो बहुत हलकी लगरी होती है, बहुत light लगरी होती है So, guess why the sack felt lighter, अब हमें guess करना है, कि वो जो sack था, जो बोरी थी, जिसमें इत्ता सारा नमक था, वो heavy थी, जब वो river उसने cross नहीं करी थी, जब वो river में नहीं गिरा था, उससे पहले वो बोरी बहुत भारी थी, लेकिन जैसे ही उसने पानी में गिर गया, वो बोरी क्या हो गई, हमें ये guess करना है, ठीके, the donkey was very happy, donkey बहुत खुश हो जाता है, कि वाउ, मेरा तो जो बोरी थी, वो तो इत्ती light हो गई है, अब तो मज़ा आ गया, हाना, कम भार उठाना पड़ेगा ना donkey को, आगे क्या होता है, this also gave it an idea, और उसको एक idea आता है, next day while crossing the river, the clever donkey decided to take a dip, एक जब अगले दिन वो cross कर रहा होता है ना river, तो जो donkey क्या होता है, बहुत clever होता है, और वो decide करता है, मैं दुबारा से अंदर पानी में डिप करूँगा, मैं लब दूबूँगा, और मेरी जो बोरी है, वो हलकी हो Sandeesh understood the donkey's trick, इस time पर तो सको की trick समझ आ गई, हाँ, तो Sandeesh क्या बोलता है, हाँ, let me teach, it's a lesson, मैं उसको एक lesson सिखाता हूँ, next day Sandeep put sack of a woolen clothes in the place of salt, और वो sacks में क्या रग देता है, salt हटा के woolen clothes रग देता है, गरम कपडे रग देता है, उन वाले, Now, what would happen to the donkey when it dipped into the river, और why, अब ये पूछा है, next question हमसे, कि अब वो जब river में dip करेगा, river में पानी में गिरेगा, तो उसका जो sack है, वो heavy हो जाएगा, या lighter हो जाएगा, अब हमने इसमें two questions देखे हैं, एक तो ये वाला question number two, और एक इससे उपर वाला gas वाला, तो आप लोगों को कुछ समझ में आया, कि वो जब गिरा पानी में, जब वो river में गिरा, तो उसका जो sack था, salt वाला, तो वो हलका क्यों हो गया, वो lighter क्यों हो गया, reason, अब इस reason को मैं, answer तो मैं बता दूंगे आपको, लेकिन हम इसका experiment भी करेंगे, ठीक है, आपको experiment भी करना है अपने घर पे, so, अब जब उस वो पानी में गिरा, तो जो salt था, वो पानी के अंदर mix हो गया, जब आप experiment करके देखना, एक किसी भी कपड़े में salt ले लेना, और वो salt को पानी में ऐसे dip करना, थोड़ी दिर रहने देना, salt आप देखो के गाया बुझाएगा, अगर किसी के घर पे waiting machine है, तो वो wait कर सकता है, और अगर जिसके नहीं है, वो थोड़ी दिर पानी में रहने देना, salt देखना, अपने next question हम से पूछा गया है, कि जब उसने salt की जगह woolen clothes रख दिये, और डम की गिरा, तो उसका जो sack था, वो heavy होगा की lighter होगा, पहले तो ये बताना है, तो, अब sack क्या हो जाएगा, heavy हो जाएगा, क्यों heavy हो जाएगा, reason बताना है ना, why, क्योंकि जो woolen clothes होते है, वो पानी को अंदर ले लेते हैं, तो वो क्या होगा, पानी का भी weight हो जाएगा उसके साथ, तो वो heavy हो जाएगा, कोई भी अपनी, कोई भी woolen clothes लेके, अपना sweater या कुछ भी लेके experiment कर सकते, जब वो गिला नहीं होगा, तो उसका weight light होगा, और जब आप उसको पानी में dip करके दुबारा उठाओगे, तो उसका weight heavy होगा, ठीक है, अब next है हमारा, राजु wants to ride a seesaw, राजु को क्या करना है, seesaw को write करना है, राजु need a friend to ride a seesaw, अब हमें पता है, हम seesaw ऐसे नहीं कर सकते, हमें तो दो friends चाहिए होते हैं ये रा राजु, एक इधर भी चाहिए बंदा बैठने के लिए तभी तो हमसे seesaw खेल पाएंगे, so राजु come to help राजु, फिर कौन आती है, राजु आती है, ये है राजु, but still राजु cannot ride, तभी वो ride नहीं कर पा रहा, can you tell why, circle the correct answer, राजु फिर भी नहीं कर पा रहा, अब हम बता सकते हैं क्यों नहीं कर पा रहा, राजु is heavier और lighter than तो राजु क्या है, भारी है ना राणी से, तो भारी के लिए क्या रिखेंगे, heavier, next देखो, असलम comes to help them, फिर असलम आता है, ठीक है, look at the picture, picture में ये दोनों आ गए, can you tell why the seesaw turned this way, अब seesaw इधर क्यों चला गया, क्योंकि राजु is heavier or lighter than राणी और असलम, अब ये दोनों का व the heavier कौन हुआ, राजु क्या हुआ, heavier हुआ, lighter हुआ, lighter, like this, इसको circle कर देंगे, I have an idea, let me keep my bag with me, मैं अपने साथ क्या रख लेता हूँ, राजु कहते है, मैं अपने साथ bag रख लेता हूँ, we are all enjoying the rider, वो सारे क्या करते है, अपनी राइट को enjoy करते है, next है, heavier or lighter, which one of the two things will make the seesaw down, look at the example, ये देखो, ये दो चीज़े दिये हुए है, अब हमें पताने है, कौन सी चीज, को seesaw को down कर देगी, तो ये watermanless ice, शायद बना हुआ, तो ये heavier होता है, तो हमने इस तरफ कर दिया, इन दोनों में से कौन सा heavy होगा, of course, हमारा मटका, अब ग्लास और जग में से कौन सा heavy होगा, जग, और ये, बाल्टी, तो बाल्टी यहाँ लगते होगा, अब next है हमारा color the one, which is lighter, आपको color करने है, वो जो की lighter होगे, तो ये ए में से tennis ball दी होगा, और football दी होगे, तो हम geometry box को color करतेंगे, इसका next while आपको next video में दिखेगा, कह देते हो video बहुत लंबी होगी है, तो उपर eye button दिख रहा होगा, आप उस eye button पे click करोगे, तो आपको part 2 हो जाएगा, ये part 1 है, ठीक है, if you like my channel, please subscribe and don't forget to share with your loved ones, thank you.